हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे हंता वायरस के बारे में। चीन में हंता वायरस से एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है और सोशल मीडिया पर पूरा हड़कंप मचा हुआ है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपने भी न्यूज़ पढ़ी होगी। कोरोना वायरस की मार से जूझ रहे चीन के यूनान प्रांत में एक व्यक्ति की सोमवार को हंता वायरस से मौत हो गई। पीड़ित व्यक्ति काम करने के लिए बस से शाडोंग प्रांत लौट रहा था और उसे हंता वायरस से पॉजिटिव पाया गया था। बस में 32 अन्य लोग भी शामिल थे जिनकी जांच की गई। चीन के सरकारी कर्मचारी पत्र ग्लोबल टाइम्स के इस घटना की जानकारी देने के बाद सोशल मीडिया पर बवाल मच गया था पूरा का पूरा। बड़ी संख्या में लोग ट्वीट करके यह डर जता रहे हैं कि यह कहीं कोरोना वायरस की तरह से महामारी न बन जाए। लोग कह रहे हैं कि अगर चीन के लोग जानवरों को जिंदा खाना बंद नहीं करेंगे तो यह होता ही रहेगा। शिवम लिखते हैं कि चीन, चीनी लोग अब तक एक महामारी की परियोजना पर काम कर रहे हैं। यह हंता वायरस चूहे खाने से होता है। अब जानते हैं क्या है हंता वायरस। विशेषज्ञों का मानना है कि कोरोना वायरस की तरह हंता वायरस घातक नहीं है। कोरोना वायरस के विपरीत यह हवा के रास्ते नहीं फैलता है। यह चूहे या फिर गिलहरियों के संपर्क में आने से इंसान के अंदर फैलता है। Centre for disease control and prevention के मुताबिक चूहों के घर के अंदर और बाहर करने से यह हंता वायरस के संक्रमण का खतरा होता है, या फिर जो चूहे खाते हैं या गिलहरियाँ खाते हैं चीनी लोग, उनके अंदर यह खतरा होता है हंता वायरस का। यहाँ तक कि अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति भी है और वह हंता वायरस के संपर्क में आ जाता है तो उसके संक्रमित होने का खतरा बढ़ जाता है। हालांकि हंता वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं जाता है, लेकिन यदि कोई चूहों के मल या फिर पेशाब आदि को छूने के बाद अपनी आंख, नाक या फिर मुंह को छूता है तो उसके हंता वायरस से संक्रमित होने का खतरा बढ़ जाता है। इस वायरस से संक्रमित होने पर इंसान को बुखार आता है, सिर दर्द, शरीर में दर्द, पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया आदि हो जाता है। अगर इलाज में देरी होती है तो संक्रमित इंसान के फेफड़ों में पानी भर जाता है और उसे सांस लेने में परेशानी होती है और इसके चलते उसकी मृत्यु तक हो जाती है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति, अब बात करते हैं हंता वायरस जानलेवा है या नहीं। सीडीसी के मुताबिक हंता वायरस जानलेवा है। इससे संक्रमित व्यक्तियों के मरने का आंकड़ा 38% है। चीन में हंता वायरस का यह मामला ऐसे समय पर आया है जब पूरी दुनिया वुहान से निकले कोरोना वायरस की महामारी से जूझ रही थी और जूझ रही है। कोरोना वायरस से अब तक 16,500 लोगों की मौत हो चुकी है।
यही नहीं, अब तक दुनिया के तीन लाख बयासी हज़ार आठ सौ चौबीस लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। कोरोना वायरस की व्यापकता का अंदाज़ा इस बात से ही लगाया जा सकता है कि यह वायरस अब तक एक सौ छियानवे देशों में पूरी तरह फैल चुका है और इटली, china जैसे देशों में महामारी का रूप धारण कर चुका है। धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा।